नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, चर्चाएं खास हो तो किससे भी जरूर होते हैं, चर्चाएं खास हो तो किससे भी जरूर होते हैं, उंगलियां उन्हीं पर उठती हैं जो मशहूर होते हैं, जो मशहूर होते हैं। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और जो बच्चे Chandigarh police की तैयारी कर रहे हैं ना, आज उनके लिए मैं इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल लेकर आया हूं कि एग्जाम कब होगा, बेस्ट बुक कौन सी है, और GK by Pardeep sir channel पर आपको ना फ्री ऑफ कॉस्ट है तैयारी करवाई जाएगी, क्या Syllabus रहेगा। इस वीडियो के बाद आपको किसके एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है तो उसको कितने नंबर मिलेंगे, कंप्यूटर का कौन सा डिप्लोमा चाहिए, सारे डाउट्स दूर हो जाएंगे। और जो Chandigarh police की तैयारी कर रहा है वो बच्चा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो आज हम टोटल पोस्ट पर बात करेंगे और मेल और फीमेल कौन फॉर्म भर सकते हैं, टोटल सैलरी की बात करेंगे, ठीक है, और एग्जाम डेट की बात करेंगे, बेस्ट बुक कौन सी रहेगी, संपूर्ण तैयारी शुरू से लेकर बीच में वीडियो स्किप कर दी ना तो प्यारे बच्चों आप मतलब कंप्लीट नहीं जान पाओगे, वीडियो पूरी देखना। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है प्यारे बच्चों कि सबसे पहले है ना, जो फॉर्म है ना आज से शुरू होने थे, लेकिन ना फॉर्म को अभी एक जून तक एक्सटेंड कर दिया गया है। तो फॉर्म है ना कब से भरे जाएंगे, एक जून दो हज़ार तेईस से भरे जाएंगे, यानी ये इसकी क्या रहेगी, स्टार्टिंग डेट रहेगी, फॉर्म की स्टार्टिंग डेट रहेगी और क्लोजिंग डेट 22 जून 2023 तक रहेगी। और बहुत से बच्चे ये कहते हैं सर लास्ट डेट क्या है, अरे लास्ट डेट का क्या है, तू पहले दिन फॉर्म भर देना, लास्ट में क्या दिक्कत आई। और एग्जाम कब होगा, 23 जुलाई 2023, यानी प्यारे बच्चों आपके पास महज दो महीने का टाइम है, ठीक है। थोड़ा सा इसमें हो सकता है थोड़ा बहुत एक्सटेंड कर ले, मान कर चलो दो महीने से कम का टाइम है। टोटल पोस्टें कितनी रहेगी, 700 पोस्टें रहेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट है मेल और फीमेल क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, प्लस टू महज क्या रहेगी इसमें क्वालिफिकेशन रहेगी, टेन प्लस टू। जनरल के लिए तीन टोटल पोस्ट है सात सौ में जनरल की तीन सौ चौबीस है, ओबीसी की एक सौ पिचासी है, एससी की एक सौ तीस है, ईडब्ल्यूएस की जो कितनी पोस्टें रहेगी, इकसठ पोस्टें रहेगी। और Age कब से काउंट होगी गुरुजी, 20 मई 2023 से Age काउंट होगी, क्योंकि ये इस दिन ना एडवर्टीजमेंट लॉन्च हुई थी। 18 से 25 साल तक है ना, 20 मई तक जर्नल का होगा तो वो फॉर्म डाल सकता है। 18 से 28 ओबीसी वाला, 18 से 30 एससी वाला, एक सर्विसमैन वाला 45 तक भी फॉर्म में डाल सकता है। और प्यारे बच्चों इसमें ना मिनिमम है ना जनरल को 40%, ये अदर को 35% लेना, ये तो क्या है वैसे क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है। इसके बाद क्या बनेगी, मेरिट लिस्ट बनेगी।
तो क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, टेन प्लस टू। और जैसे दिल्ली पुलिस में भी ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, इसमें भी ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए, और कंप्यूटर का डिप्लोमा ना अस्सी दिन का होना चाहिए। अभी तक आपके पास नहीं है ना, ये डिप्लोमा कब मांगेंगे, डी जब आपका डीवी होगा उस टाइम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे मांगेंगे। अभी भी नहीं है ना तो अस्सी दिन का कोई भी आप कहीं से भी उसमें कंप्यूटर की आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। और जिसने बीएससी वगैरह कंप्यूटर से की है ना तो उसको कोई दिक्कत है वाली बात नहीं है। और इसकी फीस है ना ये ज़्यादा है प्यारे बच्चों, जर्नल के लिए हज़ार रुपये फीस रहेगी। जो एससी के कैंडिडेट है ना उनके लिए फीस कितनी रहेगी, आठ सौ रुपये फीस है रहने वाली है। तो अभी प्यारे बच्चों सभी सारी बुकों पे भी बात करेंगे, सारी चीज़ें बात करेंगे। क्लास कब से स्टार्ट होगी अपने चैनल पर, एग्जाम जो है ना प्यारे बच्चों सौ मार्क्स का एग्जाम होगा। इसमें पॉइंट टू फाइव परसेंट यानी वन फोर्थ क्या रहेगी, नेगेटिव मार्किंग होगी। बाद में पीएसटी जो आपका मतलब आपकी फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होगा, मेडिकल ये ओनली क्वालिफाइंग है। अब जीएस है ना ये पचास नंबर की आएगी और बाकी का रीजनिंग और मैथ आएगा। तीन सब्जेक्ट पर कमांड है ना तो आप आसानी से इस एग्जाम को निकाल सकते हो। जीएस के लिए प्यारे बच्चों जीएस में ना इसमें करंट अफेयर का भी रोल रहेगा, स्टेटिक जीके का भी रोल रहेगा, एंशिएंट इंडिया हो गया, मिडवल इंडिया हो गया और मॉडर्न इंडिया हो गया, प्लस पॉलिटी हो गई, प्लस ज्योग्राफी हो गई, ठीक है। और ये सारे सारे के प्लस इसमें साइंस हो गई। प्यारे बच्चों ये जो आपका जनरल स्टडीज का पार्ट है ना जीएस का, ये मैं कंप्लीट फ्री ऑफ कॉस्ट आपको करवाऊंगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, कंप्लीट ये कोर्स मैं आपको करवा दूंगा एग्जाम से पहले, क्योंकि दिल्ली पुलिस में भी पचास नंबर की क्या आने वाली है, जीएस आएगी। तो दिल्ली पुलिस वाले बच्चों के लिए ये दोनों के लिए आपको करवाऊंगा। मैथ और रीजनिंग आप कहोगे कमेंट करके सर चैनल पर करवा दीजिए, तो चैनल पर आपको इनकी क्लासें मिल जाएगी। अब प्यारे बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जिस भी बच्चे के पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है ना उसको पांच नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे, बी सर्टिफिकेट है उसको तीन मिलेंगे, ए सर्टिफिकेट है उसको दो नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे। और जो दौड़ है सोलह सौ मीटर की क्या रहेगी, इसमें दौड़ रहेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, लड़कियों के लिए ये दौड़ कितने मीटर की रहेगी, आठ सौ मीटर की क्या रहेगी ये दौड़ रहेगी। ये तो बहुत आसान है, सवा छः मिनट और सवा चार मिनट में ये दौड़ कंप्लीट करनी है, मुश्किल नहीं है। और जिसकी मतलब हाइट एक सौ तिरासी सेंटीमीटर लड़के की है तो दो एक्स्ट्रा मिलेंगे, लड़की की हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है तो उसको दो एक्स्ट्रा, यानी सात नंबर, पांच और सात है, दो एक्स्ट्रा नंबर, ये सात नंबर बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाले हैं। अब मैं स्ट्रेटजी की बात करता हूं प्यारे बच्चों, आपको ना डेली है ना एक क्लास है प्यारे बच्चों, आपको Chandigarh police से जीके की एक क्लास मैं डेली आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। इसमें हम क्या करवाएंगे, प्रीवियस ईयर पेपर करवाएंगे या और साथ के साथ है ना प्यारे बच्चों आप है ना GK BY Pardeep Sir का टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, उस पर मैं ना एक Chandigarh police का एक मॉक टेस्ट डाल दूंगा।
उसका भी आपको क्या करवाएंगे, सॉल्यूशन करवाएंगे। डेली आपको एक क्लास मिलेगी और उस क्लास की ना पीडीएफ भी है प्यारे बच्चों, वो भी आपको कहाँ डाल देंगे, GK BY Pardeep Sir channel पर डाल देंगे। डेली एक क्लास रहेगी और सवा सात बजे प्यारे बच्चों आपका क्या रहेगा, मतलब सवा सात बजे से पहले एक क्लास आपको मिल जाएगी। यानी डेली आपकी जो ये पचास नंबर की जीएस आएगी उसकी डेली एक क्लास रहेगी प्रीवियस ईयर बेस्ड पर। उससे एक क्वेश्चन आ गया तो उससे दस दस क्वेश्चन बनाकर ये क्लास आपको करवाऊंगा। और जो भी चंडीगढ़ दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, यहाँ पर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट है तैयारी करवाई जाएगी। यही इन्फॉर्मेशन शेयर करनी थी। और जो सैलरी की बात करूँ तो लगभग प्यारे बच्चों बासठ हजार रुपये यहाँ की सैलरी रहेगी। बत्तीस सौ ग्रेड पे है, जो यूटी में सबसे बड़ी सैलरी मानी जाती है chandigarh police की। यही इन्फॉर्मेशन थी, इससे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आप हमारी हिसाब से चलते हैं ना तो दो महीने में आपकी वर्दी का सपना पूरा होगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।